नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे आपकी पाठ्यपुस्तक अंतरा की कहानी उसकी माँ की। उसकी माँ कहानी के लेखक पांडेय बेचन शर्मा उग्र हैं। उग्र जी, प्रेमचंद, निराला, जयशंकर प्रसाद, ये सारे रचनाकार ऐसे समय में रचनाएँ कर रहे थे जब हमारा देश गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था। आज़ादी के लिए आंदोलन बड़े ज़ोर शोर से चल रहा था। यही समय है जब गांधी का असहयोग आंदोलन चल रहा था। बहुत सारे क्रांतिकारी दल भी उस समय सक्रिय थे। चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, इनकी क्रांतिकारी भूमिकाएँ भी इसी समय की हैं। और ऐसे दौर में हमारे साहित्यकारों ने भी आज़ादी की लड़ाई में अपने ढंग से योगदान देने की कोशिश की। राष्ट्रीय चेतना के विकास में उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। निराला ने कविताएँ रची, जागो फिर एक बार जैसी। जयशंकर प्रसाद ने नाटक लिखे और उन नाटकों के गीतों में भी युवकों को प्रेरित करने की कोशिश की। हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। ये जयशंकर प्रसाद हैं। प्रेमचंद ने तो अपनी कहानियों की शुरुआत ही सोजे वतन नामक कहानी संकलन से की, जो कि जब्त भी हुआ और इसी कारण उन्हें अपना नाम भी बदलकर प्रेमचंद रखना पड़ा। तो ये सारी बातें यह दिखाती हैं कि यह उग्र जी का, उसकी माँ कहानी का जो दौर था, वह एक राष्ट्रीय चेतना का दौर था और साहित्य में भी बार बार इसकी ध्वनियाँ सुनाई देती हैं। खुद उग्र जी की कहानियों का एक संकलन क्रांतिकारी कहानियाँ के नाम से प्रकाशित हुआ था और प्रकाशित होते ही जब्त भी हुआ था। बाद में एक पत्रिका के संपादन के सिलसिले में उग्र जी गिरफ्तार भी किए गए, नौ महीनों तक जेल में भी रहे, लेकिन लगातार अपनी कहानियों से वो राष्ट्रीय चेतना को जागृत करने की कोशिश करते रहे। उसकी माँ कहानी भी एक ऐसी ही कहानी है जो वास्तव में क्रांतिकारियों के जीवन के एक पक्ष को न सिर्फ प्रस्तुत करती है, बल्कि क्रांतिकारी किस ढंग से सोचते थे, कैसे वो देश के लिए अपना सब कुछ न्यौछावर करने को तैयार थे, इसको दिखाने की कोशिश करती है। साथ ही साथ ब्रिटिश सरकार किस तरह शोषण करती थी, उस शोषण में, उस अत्याचार में भारतीय समाज के कौन से लोग उनके साथ थे, यह सारी बातें यह कहानी दिखाने की कोशिश करती है। उसकी माँ कहानी में उग्र जी ने दो पक्षों को दिखाया है। एक पक्ष है जमींदारों और सामंतों का, जो अंग्रेजी शासन के वफादार थे, उनके साथ जुड़े हुए थे, उनका सहयोग कर रहे थे और उनके शासन को बनाए रखने में उनकी मदद कर रहे थे। दूसरी ओर लाल और उसके साथी हैं, जो इस देश की गुलामी की जंजीरों को काट देना चाहते थे, इस देश को आज़ाद कराना चाहते थे, ब्रिटिश शोषण का विरोध कर रहे थे और उसके लिए अपने प्राण देने को भी तैयार थे। इसके अलावा एक तीसरा पक्ष है जानकी का। जानकी जो लाल की माँ है, वह न तो राजभक्तों की श्रेणी में आती है और न ही लाल जैसे राजविद्रोहियों की श्रेणी में।
उसका सारा जीवन उसके बेटे लाल के इर्द गिर्द घूमता है। उसका सारा संसार उसके बेटे में समाया हुआ है। उसके लिए उसका बेटा मासूम है और वह कुछ भी गलत कर ही नहीं सकता। इन तीनों ध्रुवों के बीच, इन तीनों पक्षों के बीच यह कहानी घूमती है। आज हम इसी कहानी की बात करते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा, इस कहानी के केंद्र में है एक क्रांतिकारी युवक लाल और उसकी माँ जानकी। लाल के पिता की मृत्यु हो चुकी है। लाल के पिता रामनाथ एक जमींदार के मैनेजर थे और पिता की मृत्यु के बाद जमींदार ही एक तरह से लाल और उनकी माँ के लिए अभिभावक की भूमिका निभा रहा था। हालाँकि लाल के पिता ने कुछ संपत्ति जमा की थी, कुछ पैसे जमा किए थे जमींदार के पास, जिससे लाल और उसकी माँ का खर्च चलता था। लाल कॉलेज में पढ़ता था और जानकी को उम्मीद थी कि कुछ ही दिनों में वह पढ़ लिख कर नौकरी पा जाएगा और इस तरह से उसकी समस्याएँ दूर हो जाएँगी। इसी उम्मीद में जानकी जी रही थी। दूसरी ओर जमींदार है जो लाल और उसकी माँ से सहानुभूति रखता है। क्यों? क्योंकि लाल के पिता रामनाथ उसके मैनेजर थे। लेकिन जमींदार है राजभक्त श्रेणी का। वह ब्रिटिश सरकार का भक्त है, ब्रिटिश सरकार का सहयोगी है और वह अकेला नहीं है। उस समय के जितने भी जमींदार थे वह निश्चित तौर पर ब्रिटिश सरकार के साथ थे। जमींदार ब्रिटिश सरकार के सहयोगी थे क्योंकि ब्रिटिश सरकार से उन्हें फ़ायदा था। ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश नौकरशाही उनके ज़मींदारी के शोषण में उनका साथ देती थी और बदले में ज़मींदार ब्रिटिश सरकार को सहयोग करते थे। ज़मींदार लाल और उसकी माँ से सहानुभूति तो रखता है, लेकिन साथ साथ वह ब्रिटिश सरकार का भक्त भी है। और सिर्फ वही नहीं, उस जैसे जितने भी ज़मींदार थे वो ब्रिटिश सरकार के भक्त थे, क्योंकि ब्रिटिश सरकार के दम पर ही उनकी ज़मींदारी चलती थी। तो उनकी ज़मींदारी बनी रहे इसलिए ब्रिटिश सरकार का बना रहना जरूरी था। इसलिए ज़मींदार की सहानुभूति लाल और उसकी माँ के साथ भले ही हो, लेकिन वह मूल रूप से ब्रिटिश सरकार का पक्षधर ही था। उग्र जी ने पूरी कहानी इसी ज़मींदार के मुंह से कहलवाई है, उसको कथावाचक बनाया है, या जैसा कि हम कहते हैं नैरेटर कहानी का ज़मींदार है। ज़मींदार के मुंह से ही कहानी शुरू होती है और शुरुआत में ही जो दृश्य है उसमें उन्होंने ज़मींदारों की प्रवृत्तियों को बड़े ही शानदार ढंग से दिखाया है। यह दिखाते हैं कि ज़मींदार अपने पुस्तकालय में है और किताबों को देख रहा है। किताबें किसकी? तो मैजनी की, दांते की। ये ऐसे मैजनी जैसे लेखक जो कि बड़े ही क्रांतिकारी और क्रांति के समर्थक रहे हैं। मैजनी ने इटली में हुई क्रांति में बड़ी भूमिका निभाई थी। उसकी किताबों ने क्रांतिकारियों को प्रेरित किया था। जमींदार की लाइब्रेरी में ऐसी ही किताबें हैं, लेकिन खुद जमींदार उन किताबों से क्या कुछ सीखता है वो हमारे सामने अभी आएगा। यानी कि ये किताबें सिर्फ उसकी लाइब्रेरी की शोभा हैं, इनके संदेशों से उसे कोई लेना देना नहीं है। वह अपनी किताबों को देख ही रहा होता है कि उसे सूचना मिलती है कि पुलिस सुपरिटेंडेंट उससे मिलने आए हैं।
जमींदार पुलिस सुपरिटेंडेंट को अपने पास बुलाता है, मुलाकात होती है और इस मुलाकात में पुलिस सुपरिटेंडेंट उसे लाल के बारे में बताता है। यह सूचना देता है कि लाल क्रांतिकारियों से मिला हुआ है और पुलिस उसकी जांच कर रही है। सुपरिटेंडेंट जमींदार को सलाह देता है कि इस परिवार से दूर रहे। अब जमींदार, जाहिर सी बात है, जमींदार ब्रिटिश सरकार का भक्त है और उसे जब यह सूचना मिलती है कि वह जिस लाल का अभिभावक है वह क्रांतिकारी आंदोलन से जुड़ा हुआ है तो उसके होश उड़ जाते हैं। वह जानकी को बुलवाता है और जानकी से लाल के बारे में पूछताछ करता है। लाल क्या करता है, कहाँ जाता है, किससे मिलता है, यह सारी बातें वह पूछने की कोशिश करता है। लेकिन जानकी जानकी की नज़र में उसका बेटा एक मासूम है। वह पढ़ने लिखने के सिवाय कुछ भी गलत नहीं करता, कोई गलत काम वह कर ही नहीं सकता। लाल हो या उसके दोस्त हों, सारे बड़े भोले भाले और मासूम हैं। अभी यह बातें चल ही रही होती हैं कि लाल वहाँ आ जाता है। जमींदार लाल से पूछता है और लाल जाहिर सी बात है इस बात से थोड़ा सा हैरान हो जाता है कि जमींदार को उसके क्रांतिकारी आंदोलन के साथ संबंधों के बारे में मालूम है, लेकिन लाल डरता नहीं और जमींदार से अपने विचारों को लेकर बहस करता है। वास्तव में यह बहस लेखक हमारे सामने रखकर इस बहस के माध्यम से भारतीय समाज के दोनों तरह के लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। उग्र जी ने यहाँ दिखाया है कि हमारे समाज में उस समय कैसे लोग थे। लाल जैसे क्रांतिकारी युवक थे जो इस देश को गुलामी की जंजीरों से आज़ाद करना चाहते थे, अंग्रेजी शोषण का विरोध करना चाहते थे, उसके लिए षड्यंत्र, हत्या, लूटमार, डकैती कुछ भी करने को तैयार थे, अपनी जान देने को तैयार थे। दूसरी ओर जमींदार जैसे लोग हैं जो ब्रिटिश सरकार के राजभक्त हैं, वह चाहते हैं कि यह शासन बना रहे ताकि उनकी जमींदारी कायम रहे, उनकी सुख सुविधाएं कायम रहें। लाल साफ कहता है कि आप राजभक्त हैं अपने कारणों से, मैं राजविद्रोही हूँ अपने कारणों से। और यह दोनों पक्ष बिल्कुल आमने सामने दिखाए जाते हैं यहाँ पर इस बहस में। इस बहस के दौरान न तो लाल अपने तर्कों से जमींदार को संतुष्ट कर पाता है और न ही जमींदार लाल को समझा पाता है कि वह क्रांतिकारी आंदोलन से दूर रहे। वह लाल को डराने की कोशिश करता है कि तुम्हारा काम है पढ़ना लिखना, पढ़ो लिखो, अपनी माँ की सेवा करो, इस क्रांतिकारी आंदोलन में पढ़ने से तुम नष्ट हो जाओगे। ब्रिटिश सरकार बहुत ही शक्तिशाली है और उसके मुकाबले तुम बहुत ही कमज़ोर हो। तुम और तुम्हारे कुछ साथी मिलकर शक्तिशाली ब्रिटिश सरकार, उसकी सेना और पुलिस से मुकाबला नहीं कर सकते। लाल इसका जवाब देते हुए साफ कर देता है कि वह मरने से नहीं डरता। वह कहता है कि परिवर्तन तो प्रकृति का नियम है, जिसने जन्म लिया है उसे नष्ट होना ही है, कोई भी अमर नहीं है। तो यूं जीने से बेहतर है देश के लिए मर जाना। वह मरने से नहीं डरता। साथ ही वह अपने आप को कमज़ोर मानने से भी इनकार करता है।
वह कहता है कि इस काम के समय हमारी भुजाएँ भगवान की हजारों भुजाओं की सखियाँ हैं, यानी कि इस काम में भगवान हमारे साथ हैं, तो हम कमज़ोर कैसे हुए? तो लाल खुद को कमज़ोर नहीं मानता और न ही वह मौत से डरता है। वह मर कर भी इस देश को गुलामी की जंजीरों से छुटकारा दिलाना चाहता है। और सच माने तो जो लाल के मुंह से उग्र जी ने कहलवाया है, यह सिर्फ एक लाल के विचार नहीं थे या लाल के कुछ दोस्तों के ही विचार नहीं थे, ये उस समय के लगभग सारे क्रांतिकारियों के विचार थे। वो मरने से नहीं डरते थे। भगत सिंह हों, चंद्रशेखर आज़ाद हों, आप उनके जीवन को देखें तो समझ पाएंगे कि लाल का चरित्र कहीं हवा में नहीं गढ़ा गया है, लाल का चरित्र कहीं किसी कल्पना से नहीं उपजा है। यह उस समय के हमारे समाज में ऐसे क्रांतिकारी विद्यमान थे, ऐसे क्रांतिकारी हमारे समाज में मौजूद थे। भगत सिंह असेंबली में बम फेंक कर वहीं खड़े रह जाते हैं, गिरफ्तार होते हैं, फांसी पर चढ़ जाते हैं हंसते हंसते। चंद्रशेखर आज़ाद गिरफ्त में नहीं आना चाहते पुलिस के, वो आज़ाद हैं, आज़ाद ही रहना चाहते हैं, खुद को गोली मार लेते हैं। तो मौत उनके लिए ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जिससे वो डरें। लाल नहीं डरता, लाल के साथी नहीं डरते। जमींदार डराने की कोशिश करता है, क्यों? क्योंकि जमींदार खुद डरता है। वह मौत से डरता है, वह ब्रिटिश सरकार के क्रोध से डरता है, वह इस बात से डरता है कि ब्रिटिश सरकार नाराज़ हो गई तो उसकी सुविधाएं छिन जाएंगी। लेकिन लाल को डरा नहीं पाता। वह कोशिश करके हार जाता है, लेकिन लाल को डरा नहीं पाता। लाल चला जाता है। कुछ दिनों बाद जमींदार को फिर मौका मिलता है जानकी से बात करने का, तो वह पूछता है कि लाल और उसके साथी आपस में क्या बातें करते हैं। जानकी कहती है कि लाल और उसके साथी तो बहुत तरह की बातें करते हैं, वो बच्चे हैं, जोश में ऐसे ही बात करते हैं, न जाने कहाँ की पुलिस कहाँ के लड़कों को मार रही है और इस बात पर ये यहाँ पे कूदते हैं। जानकी इन बातों को नहीं समझती, लेकिन यह जो पूरी चर्चा है यहाँ पर, इसके माध्यम से लेखक ने यह स्पष्ट करने की कोशिश की है कि आखिर वो कौन से कारण थे जिस कारण लाल और उसके साथी इस ब्रिटिश सरकार को उखाड़ फेंकना चाहते थे। कई कारण हमें दिखाई देते हैं जो लाल और उसके साथियों के क्रोध के कारण है, जो लाल और उसके साथियों के असंतोष के कारण है और जिसके कारण लाल और उसके साथी इस अंग्रेजी सरकार को उखाड़ फेंकना चाहते हैं। पहला, पुलिस और सेना का अत्याचार। लाल उसके साथी इस बात से क्रुद्ध हैं कि यह पुलिस भारतीय लोगों पर अत्याचार करती है, उनके साथ अमानवीय व्यवहार करती है, उनका अपमान करती है कदम कदम पर। यह सेना है जो ब्रिटिश सरकार के साथ मिलकर जनता का शोषण करती है, जनता का दमन करती है, उनकी जायज़ मांगों को भी दबाने के लिए इस सेना का इस्तेमाल होता है।
यह सरकार गरीबों का शोषण करती है, गरीबों को इस समाज में, इस शासन में कोई सुख नहीं है और यह बात लाल और उसके साथियों को बेचैन कर रही है, परेशान कर रही है। वो इसीलिए इस शासन को उखाड़ फेंकना चाहते हैं। यह शासन उन्हें स्वीकार नहीं है जो उनके ही देश के लोगों को उनके अपने देश में दोयम दर्जे का नागरिक बना दे, पशुओं जैसा व्यवहार जिनके साथ हो। वह साफ कहते हैं कि ऐसे नीति मर्दक कानून बनाने वाली सरकार उखाड़ फेंकी जानी चाहिए। ऐसी सरकार को स्वीकार करना, ऐसी सरकार के अधीन रहना मनुष्यता को अस्वीकार करना है। अगर हम सबको मनुष्य मानते हैं और एक समान व्यवहार चाहते हैं तो यह सरकार उखाड़ फेंकी जानी चाहिए, गुलामी की जंजीरों को तोड़ देना चाहिए और इसके लिए वो कोई भी कुर्बानी देने को तैयार हैं। यह पूरी बहस, यह पूरी चर्चा जानकी जमींदार को बताती है कि लाल और उसके दोस्त कैसे बातें करते हैं और इसके माध्यम से लेखक पाठकों को समझाने की कोशिश कर रहा है कि क्रांतिकारी किस ढंग से सोचते थे, क्रांतिकारियों की सोच क्या थी। जाहिर सी बात है, यह कहानी उस समय लिखी गई है जब इस कहानी के जरिए लेखक देश के बाकी युवकों को प्रेरित करने की कोशिश कर रहा था कि देखो युवकों को कैसा होना चाहिए, लाल के जैसा होना चाहिए, लाल के दोस्तों की तरह होना चाहिए, जो इस देश के लिए अपने प्राण देने को तैयार रहें, वो इस देश के लिए अपने प्राणों को न्यौछावर करने के लिए तैयार हैं, तुम्हें भी आगे आना। ये एक उदाहरण के रूप में प्रस्तुत करने की कोशिश कर रहे हैं लेखक यहाँ पे। और आगे देखें, जानकी बताती है कि किस तरह से लाल और उसके दोस्त जानकी को भारत माँ मानते हैं, उसकी तुलना भारत माँ से करते हैं, बाकायदा बताते हैं कि तू बूढ़ी, भारत माँ बूढ़ी, तेरे माथे पे ये जो रेखाएं हैं यह गंगा और जमुना है, यह जो तेरे उजले केश हैं यह हिमालय के समान है, चेहरे की जो झुर्रियां हैं वो नदियां और पहाड़ हैं, नाक विंध्याचल है, ठोड़ी कन्याकुमारी है। लाल का एक दोस्त कहता है कि ला तेरे इन सफ़ेद बालों को तेरे बाएं कंधे पे लहरा देता हूँ, यह बर्मा बन जाएगा। अब आप देखें, यह पूरा सीक्वेंस, यह पूरी जो चर्चा है, यह यह दिखाने की कोशिश है कि देश के युवकों के लिए भारत माता और अपनी माँ में कोई फ़र्क नहीं है और इसीलिए वो अपनी माँ को, अपनी भारत माँ को गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए नहीं देख सकते। वह इन गुलामी की जंजीरों को काट देना चाहते हैं क्योंकि ये जंजीरें उन्हें अपने माँ के पैरों में दिखाई देती है। अब इस बात को यहाँ तक देखें तो यह भी बात समझ जाएंगे कि इस कहानी का नाम उसकी माँ क्यों रखा गया है। आखिर कहानी के दोनों पक्षों में जानकी किधर भी नहीं है। जानकी न तो राजभक्त है, जानकी न तो राजविद्रोही है, फिर भी जानकी कहानी के केंद्र में है क्योंकि वो माँ है।
लाल की माँ नहीं, भारत माँ। लेखक ने एक प्रतीक के रूप में जानकी को भारत माँ बना दिया है। जानकी भारत माँ का प्रतीक बन जाती है और यह कहानी भारत माँ की है, सिर्फ जानकी की नहीं है। और इसीलिए जानकी कहानी के केंद्र में भी है और जानकी ही कहानी का शीर्षक भी है। उसकी माँ सिर्फ जानकी नहीं, उसकी माँ का मतलब लाल की भारत माँ, वह भारत माँ जिसके लिए लाल फांसी पर चढ़ने को तैयार है। तो आप समझ सकते हैं कि कहानी का शीर्षक बहुत ही सोच समझकर उसकी माँ रखा गया है और उसके पीछे कारण माँ से भारत माँ को प्रतीकित करना है। जमींदार को लाल और जानकी से सहानुभूति है, इसलिए कहीं ना कहीं उसे दुख होता है, अफसोस होता है, लेकिन उसका अपना स्टैंड चूंकि ब्रिटिश सरकार के साथ का है, इसलिए वह कुछ कर नहीं सकता। कुछ दिनों बाद जमींदार वापस आता है तो उसे अपनी पत्नी से खबर मिलती है कि ब्रिटिश पुलिस ने लाल और उसके साथियों को गिरफ्तार कर लिया है। लाल के घर से भी बड़ी मात्रा में हथियार और साहित्य इत्यादि बरामद किए गए हैं। जमींदार कहता है कि उसे पता था कि ऐसा होना है, उसे उम्मीद थी कि ऐसा ही होगा, आशंकित वह था और ऐसा ही होता है। जमींदार को लाल से ज़्यादा चिंता जानकी की है कि अब जानकी का क्या होगा। वह पत्नी से पूछता है कि जानकी, जानकी ने कैसे प्रतिक्रिया दी थी। पत्नी बताती है कि जिस दिन से ऐसा हुआ है वह लगातार घूम रही है, अपने बेटों के लिए वकीलों के पास घूम रही है, रोई तो बिल्कुल नहीं थी। जमींदार को याद आता है कि जानकी मजबूत स्वभाव की महिला है, पति की मृत्यु पर भी उसने उस ढंग से दुख नहीं व्यक्त किया था जैसे सामान्य स्त्रियां करती हैं। लेकिन जानकी का अपने पुत्र से लगाव इतना ज़्यादा है कि जिस दिन से लाल गिरफ्तार होता है उस दिन से जानकी के जीवन का एकमात्र लक्ष्य था लाल को रिहा कराना। वह इसके लिए घूमती है पुलिस वालों के पास, अधिकारियों के पास, वकीलों को तैयार करती है, लेकिन कोई भी वकील मुकदमा लेने को तैयार नहीं होता। यह ब्रिटिश सरकार का आतंक था, उनके दमन का डर था कि कोई भी वकील एक क्रांतिकारी का मुकदमा लड़ने को तैयार नहीं होता है। एक वकील मिलता भी है तो खुद लेखक के शब्दों में देखें तो नहीं का भाई, नहीं का भाई का मतलब जो होते हुए भी न होने जैसा है, मतलब उसके होने न होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। और यूं भी अगर सरकार पूरी नौकरशाही किसी के पीछे पड़ी हो, उसे गिरफ्तार करके उसे सज़ा दिलवाना चाहती हो, तो शायद उस दौर में, ब्रिटिश शासन के अत्याचार के दौर में ऐसा करने में उन्हें रोकने वाला कोई नहीं था। भगत सिंह का भी उदाहरण हमारे सामने है। बहुत ही कम सबूतों के दम पे भगत सिंह को फांसी की सज़ा दी गई। तो आप सोच सकते हैं कि लाल और उसके साथियों के साथ क्या हुआ होगा। जानकी तमाम कोशिशें करके हार जाती है, रोज़ जेल में जाती है अपने बच्चों से मिलने। सारे उसके बच्चे ही हैं, सिर्फ लाल नहीं, लाल के जितने दोस्त हैं वह भी उसके लिए पुत्र के ही समान हैं। वह उनके लिए हलवा पूरी तैयार करके ले जाती है, रोज़ खिलाने जाती है और खुद सूख कर कांटा हो जाती है।
लाल और उसके साथी हँसते हुए कहते भी हैं कि यह तुमने अपना क्या हाल बना रखा है, हमें तो खिला पिलाकर इतना मोटा कर दिया कि फांसी की रस्सी ही टूट जाए और खुद सूख कर कांटा हुई जा रही हो। लाल और उसके साथी फांसी पर चढ़ा दिए जाते हैं। जानकी की सारी कोशिशें निरर्थक रह जाती हैं। यह खबर जानकी को मिलती है एक पत्र के द्वारा जो लाल उसे लिखता है फांसी के एक दिन पहले। जानकी पढ़ना नहीं जानती। वह उस पत्र को लेकर जमींदार के पास आती है। जमींदार उस पत्र को पढ़कर सुनाता है, जिसमें लाल यह सूचना देता है कि वो और उसके तीन साथियों को फांसी की सज़ा दी गई है, जबकि शेष मित्रों को 10 से 7 साल के कारावास की सज़ा दी गई है। लाल जानकी से पत्र में कहता है कि कल उसे फांसी पर चढ़ा दिया जाएगा और कहता है कि अब हमारी मुलाकात दूसरी दुनिया में ही होगी। जानकी इस पत्र को चुपचाप सुनती है। जमींदार पढ़ के पत्र वापस कर देता है। जानकी एक बूंद आँसू नहीं गिराती और चुपचाप पत्र को लेकर चली जाती है, बिल्कुल मशीनी अंदाज में, जैसे उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं है। जमींदार भी आश्चर्य में है कि बेटे की मृत्यु का समाचार आ रहा है, बेटा कल फांसी पे चढ़ जाएगा, लेकिन यह स्त्री कितनी कठोर है, इसके तो आँसू भी नहीं निकलते। जमींदार अपने कमरे में बैठा हुआ है, अचानक उसे आवाज़ सुनाई देती है जैसे कोई कराह रहा हो, माँ माँ, ऐसे ही आवाज़ जैसे लाल पुकारता था जानकी को। लेकिन लाल यहाँ कहाँ? लाल तो यहाँ नहीं है। जमींदार अपने नौकर को भेजता है, देख के आओ जानकी कहाँ है। नौकर जाता है और आकर सूचना देता है कि जानकी तो अपने दरवाजे पर मरी पड़ी है, लाल का पत्र उसके हाथ में है और जानकी मर चुकी है। तो एक तरह से लेखक यह दिखाता है कि एक ओर लाल फांसी पर चढ़ता है, दूसरी ओर उसकी माँ जानकी साथ साथ अपने बेटे से मिलने के लिए इस संसार को छोड़कर चली जाती है। यह संसार बेटे को माँ से अलग नहीं कर सकता। जिस संसार में बेटा रहेगा उसकी माँ भी वहीं रहेगी। कहानी यहीं खत्म हो जाती है, लेकिन कई सवाल हमारे सामने हैं। जमींदारों की भूमिका। जमींदार इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद, लाल और उसकी माँ से अपनी तमाम सहानुभूति के बावजूद, अपनी किताब पर लाल के किए गए हस्ताक्षर को मिटाने की कोशिश करता है। लाल ने जमींदार से एक बार लेकर मैजिनी की एक किताब पढ़ी थी। उस पर उसने गायब ख्याली में, बेख्याली में पेंसिल से अपने हस्ताक्षर कर दिए थे। अब इरेजर से जमींदार उस हस्ताक्षर को मिटा देना चाहता है, क्योंकि उसे डर है कि कहीं यह हस्ताक्षर लाल के साथ उसका संबंध न जोड़ दे, कहीं ब्रिटिश पुलिस उसके लिए जमींदार को भी परेशान ना करे, जमींदार डरा हुआ है, ब्रिटिश सरकार का साथ देते हुए भी डरा हुआ है। लाल और उसके साथी निडर हैं, ब्रिटिश सरकार के विरोध में रहते हुए भी निडर हैं। तो यह जंग बिल्कुल साफ है। एक पक्ष है जो अपनी सुखों सुविधाओं को बनाए रखने के लिए ब्रिटिश सरकार के साथ खड़ा है, तो दूसरा पक्ष है जो अपनी सारी सुख सुविधाओं को त्याग कर भी इस देश को आज़ाद कराने की कोशिश कर रहा है। लाल और उसके साथियों की कहानी के माध्यम से उग्र जी वास्तव में देश के युवकों को इसी पक्ष की तरह बनने के लिए प्रेरित कर रहे थे। उसकी माँ एक क्रांतिकारी चरित्र, क्रांतिकारी चेतना को जागृत करने वाली कहानी है, काफ़ी चर्चित कहानी है। उग्र जी की श्रेष्ठ कहानियों में इसका नाम आता है। तो अब कहानी सारे पक्ष आपके सामने हैं, आप समझ सकते हैं कि यह किस दौर में यह कहानी, ऐसी कहानी लिखना कितनी हिम्मत का काम था। लाल साहसी है और जाहिर सी बात है लाल जैसे चरित्र को गढ़ने वाले उग्र जी भी कम साहसी नहीं हैं। गिरफ्तार वो भी हुए, जेल भी गए, लेकिन कहानियाँ लिखते रहे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।